U two plus half A T का स्क्वायर, इसको आप लोग याद रखिएगा, इससे क्वेश्चंस आते हैं। एस बराबर U T plus half A T square से। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट फॉर्मूला है हमारा ए बराबर ए में, हालांकि ये बल्ब बॉल चैप्टर से है लेकिन महत्वपूर्ण है और हम लोग इस न्यूमेरिकल्स पे डिस्कस किए थे। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स है। यदि कोई वस्तु सीधी रेखा में चलना प्रारंभ कर 20 सेकेंड बाद, यानी कोई वस्तु सीधी रेखा में चलना प्रारंभ कर 20 सेकेंड बाद 50 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से त्वरित हो जाती है और चार सौ, चार हज़ार नहीं होगा, यहाँ पे 400 ही मीटर होगा, 400 मीटर चलती है, तो उस वस्तु का अंतिम चाल क्या होगा। यहाँ पे देखिए इसको हम लोग सॉल्व करने के लिए यहाँ पे सॉल्यूशन किए थे, हालांकि एक ही क्वेश्चन का सॉल्यूशन करके हम लाइव स्ट्रीम बंद कर दिए क्योंकि लाइव स्ट्रीम क्लियर नहीं हो रहा था। तो यहाँ पे देखिए सॉल्यूशन इसका हम लोग क्या किए थे, यहाँ पे गिवन में दिया हुआ है टी इक्वल टू बीस सेकेंड, टाइम दिया हुआ है बीस सेकेंड, उसके बाद से ये एसेलरेशन यानी त्वरण का मान दिया था पचास मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और एस यानी डिस्टेंस दिया था दूरी चार सौ मीटर, यहाँ पे चार सौ मीटर। उसके बाद से यू बराबर जीरो मीटर पर सेकेंड चल अंत क्या बोलते हैं प्रारंभिक वेग कोई नहीं दिया था, तो v बराबर वाट यानी v का मान हम लोगों को फाइंड आउट करना था। तो हम लोग फार्मूला यहाँ पे सेट करेंगे v बराबर ये, देखिए यहाँ पे t का भी मान दिया है और ए का भी मान दिया है, एस का भी मान दिया है और उसके बाद से v का भी मान दिया है। तो देखिए हमको t से तो कोई मतलब नहीं है, लेकिन हम लोग फार्मूला यहाँ पे पुट करेंगे v स्क्वायर बराबर u square plus two A S, क्योंकि u का मान हम लोग को दिया है और a का मान भी यहाँ पे दिया है और s का भी मान दिया है, और हम लोग को अंतिम वेग ज्ञात करने के लिए v स्क्वायर के v स्क्वायर वाला एक फार्मूला होता है, तो हम लोग इस फार्मूला को सिंपली पुट करेंगे तो u का मान जीरो और टू का टू और ए का मान फिफ्टी, उसके बाद से एस का मान फोर हंड्रेड। तो देखिए इसको हम लोग कैलकुलेशन करेंगे तो हमारा आंसर आएगा इतना। उसके बाद से भी स्क्वायर बराबर हमारा ये होगा, देखिए यहाँ पे दो में फिफ्टी से गुना होगा तो हंड्रेड, दो में पचास से गुना होगा सौ और सौ में चार से सौ से गुना होगा तो हमारा यहाँ पे होगा फोर पर फोर जीरो। तो यहाँ पे भी यहाँ पे स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पे रूट चढ़ेगा तो चार चालीस हज़ार होगा। उसके बाद से दो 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 सौ दो सौ का हम लोग जोड़ा लगाएंगे तो इसमें एक सौ दो सौ निकल जाएगा तो हमारा बचेगा दो सौ मीटर पर सेकेंड, यानी ये मेरा सटीक आंसर होगा। कैसे आप लोग टोटल समझ गए। तो चलिए इसमें देखिए हमारा ऑप्शन, ये क्वेश्चंस आपके बिहार पॉलिटेक्निक में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ये हम बुक से सिलेक्ट किए हैं। दो सौ मीटर पर सेकेंड ये मेरा सटीक आंसर है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर।
तो जो मेरा सेकंड क्वेश्चन है, यहाँ पे सेकंड फोर्थ सभी क्वेश्चन आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन है, पत्थर के एक टुकड़े को चोटी से गिराया जाता है तो 100 मीटर गिरने के बाद पत्थर की चाल होगी। यानी देखिए पत्थर के एक टुकड़े को चोटी से गिराया जाता है, 100 मीटर गिरने के बाद पत्थर की चाल होगी। यहाँ पे ऑप्शन है 9.8 मीटर पर सेकेंड, 44.2 मीटर पर सेकेंड, उन्नीस पॉइंट छः मीटर पर सेकेंड और अंठानवे मीटर पर सेकेंड। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ पे सॉल्व करने के लिए ब्लैंक पेपर पे आते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों को दिया हुआ है एस का मान, देखिए दूरी का मान दिया है एस का मान। तो देखिए गिवन में हम लोग लिखेंगे, गिवन में हमारा एस का मान दिया है, S equal to hundred metre दिया है, दिया है एस का मान। तो उसके बाद से पूछ रहा है, यहाँ पे देखिए वस्तु जो है वो नीचे की तरफ गिर रहा है, यानी वस्तु नीचे की तरफ दे रहे गिर रहा है। तो यहाँ पे गुरुत्वीय त्वरण मान, गुरुत्वीय त्वरण काम करेगा और गुरुत्वीय त्वरण जी का मान हमारा होता है nine point eight metre per second square. आप लोगों को यहाँ तक कोई दिक्कत। उसके बाद से यहाँ पे पत्थर के एक टुकड़े को चोटी से गिराया जाता है, 100 मीटर गिरने के बाद पत्थर की चाल। उसके बाद से यू का मान हमारा कुछ नहीं दिया, यानी जीरो मीटर पर सेकंड से चलना प्रारंभ किया होगा। तो गिरने के बाद पत्थर की चाल होगा, यानी गिरने के बाद पत्थर की चाल, यानी हम लोग को यहाँ पे सीधी से अंतिम वेग पूछ रहे हैं, यानी भी बराबर वाट। तो देखिए हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे, फॉर्मूला देखिए फॉर्मूला हम लोग लगाएंगे भी स्क्वायर, भी का मान पूछ रहा है तो भी स्क्वायर बराबर U square plus two A S होता है, लेकिन हम लोग यहाँ पे जी एस लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा गुरुत्वीय त्वरण जी है, तो यहाँ पे हम लोग ए के जगह जी लिखेंगे क्योंकि वस्तु ऊपर से नीचे की तरफ गिराई जा रही है, तो इस केस में यही होता है। तो देखिए हम लोग सॉल्व करेंगे, यहाँ पे V square V square U के जगह जीरो का स्क्वायर प्लस टू का टू और जी का मान हमारा नाइन पॉइंट एट और एस का मान यानी से एस का मान हमारा दिया है दूरी सौ मीटर, तो यहाँ पे हंड्रेड। तो देखिए यहाँ पे भी स्क्वायर है तो भी स्क्वायर तो हमारा ऐसे रहेगा, यहाँ पे टू में नाइन पॉइंट एट से गुना करेंगे। तो चलिए हम लोग थोड़ा कैलसी ले लेते हैं ऑन। तो देखिए हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं two into nine point eight, उसके बाद से इंटू में क्या है हंड्रेड, वन जीरो जीरो। तो देखिए हम लोग ये करते हैं तो उसके बाद से मान क्या आता है उन्नीस सौ साठ। तो देखिए हमारा आ रहा है उन्नीस सौ साठ, तो यहाँ पे होगा पूरा आ रहा है उन्नीस सौ साठ। तो देखिए v बराबर होगा हमारा रूट अंडर उन्नीस सौ साठ, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर हटेगा तो रूट चढ़ेगा, ये सिंपल सा मैथ है। तो देखिए उन्नीस सौ साठ को हम लोग रूट अंडर करते हैं, देखिए उन्नीस सौ साठ वन नाइन सिक्स जीरो, तो देखिए हमारा क्या आता है इक्वल में चौदह देखिए हमारा चौदह रूट दस आ रहा है, तो इसको हम लोग डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो हमारा चौवालीस देखिए क्या आ रहा है, डेसिमल में हम इसको कन्वर्ट करें तो चौवालीस पॉइंट टू सेवन आ रहा है। देखिए यहाँ पे दिया है चौवालीस दशमलव दो दिया है ऑप्शन में, तो हम लोग चौवालीस दशमलव दो मेरा सटीक आंसर हो जाएगा। चौवालीस पॉइंट टू सेवन आ रहा है, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी मेरा सटीक है। कैसे हुआ, कोई दिक्कत कोई कंफ्यूजन तो कमेंट करें, कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करें। तो देखिए चलते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चंस की ओर। तो देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चंस काफ़ी महत्वपूर्ण है, इस पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये भी क्वेश्चंस पूछा हुआ है। तो देखिए ये है 24 न्यूटन का कोई बल किसी वस्तु पर लगाकर 12 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर तथा दूसरी वस्तु पर लगाकर 6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करता है। यदि दोनों का त्वरण, उसके बाद से देखिए यदि दोनों वस्तुएं के एक साथ बांध दी जाए, यानी दोनों वस्तु को एक साथ जोड़ जोड़ दिया जाए यानी बांध दिया जाए तो वह बल कितना त्वरण उत्पन्न करेगा। यानी देखिए 24 न्यूटन का बल किसी वस्तु पर लगाकर, यानी 24 न्यूटन का बल किसी वस्तु पर लगाया जा रहा है तो एक वस्तु 12 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर त्वरण उत्पन्न कर रहा है, एक वस्तु 6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर त्वरण उत्पन्न कर रहा है। तो दोनों वस्तु को एक में बांध दिया जाए तो तब कितना त्वरण उत्पन्न करेगा। ऑप्शन मेरा चार यहाँ पे दिया हुआ है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने के लिए यही ब्लैंक पेपर पे आएंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमारा गिवन में ये हमारा सेकेंड नंबर का सॉल्यूशन था, ये मेरा थर्ड नंबर का सॉल्यूशन है। तो यहाँ पे देखिए गिवन में आते हैं, तो गिवन में मेरा क्या दिया है, बल का मान सी, सीधा सा दिया है ए बराबर चौबीस न्यूटन दिया है। उसके बाद से हमारा त्वरण एक नंबर त्वरण का यानी ए वन त्वरण ए इक्वल टू दिया है मेरा बारह मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। उसके बाद से मेरा दिया है ए टू का मान, कि ए टू का मान कितना दिया है छः मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो देखिए हमारा यहाँ पे एम वन और एम टू का मान यानी द्रव्यमान सबसे पहले हम लोग मास ज्ञात करेंगे तभी तो पता करेंगे जी इस पर कितना त्वरण त्वरित उत्पन्न होगा, इतना का बल लगाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग एम वन ज्ञात करेंगे। तो एम वन ज्ञात करने का मेरा सिंपल सा फॉर्मूला है, एफ जो है एफ बराबर एम ए पे ज्ञात करेंगे तो एफ मेरा ऊपर चला जाएगा, उसके बाद से नीचे आ जाएगा ए वन। तो ये देखिए कैसे होगा। उसके बाद से एम टू ज्ञात करने के लिए भी वही होगा, एफ ऊपर चला जाएगा और नीचे आ जाएगा ए टू। तो देखिए इसको हम लोग ज्ञात करते हैं, एफ का मान चौबीस और ए का मान मेरा बारह, और यहाँ पे भी हो जाएगा एफ का मान चौबीस और ए टू का मान सिक्स। तो देखिए ये कटेगा चार बार में और ये कटेगा दो बार में। तो देखिए M one equal M one equal to यहाँ पे बचेगा यहाँ पे कितना दो के जी, उसके बाद से हमारा एम टू बचेगा फोर के जी हो गया। उसके बाद से देखिए हम लोग टोटल यानी टोटल वस्तु को हम लोग जोड़ेंगे तो M one plus M two होगा।
M one plus M two. उसके बाद से देखिए दोनों को ऐड करेंगे यानी चार और दो को, तो मेरा सिक्स के जी होगा। तो सिक्स के जी पे वह वस्तु, वह बल कितना त्वरण उत्पन्न करेगा, तो इसको हम लोग जोड़ दिए तो देखिए एफ बराबर मेरा है चौबीस न्यूटन। उसके बाद से देखिए एफ का मान हमारा आया छः के जी, तो हम लोगों को ए का मान फाइंड आउट करना है, ए बराबर वाट। इस क्वेश्चन को आप लोग बढ़िया से समझिएगा। इस आधार पे देखिए जो नंबर बेस है वो चेंज हो जाएगा, लेकिन आधार वही रहेगा। यहाँ पे चौबीस न्यूटन है तो यहाँ पे दस न्यूटन दे देगा, कुछ भी दे देगा, लेकिन यहाँ पे टाइप तो यही रहेगा आपके एग्जाम्स में। एफ यहाँ पे एम का मान होगा। तो देखिए एफ बराबर एम ए हम लोग सीधी से एक फार्मूला पढ़ते आ रहे हैं बचपन से, तो चौबीस यहाँ पे दिया हुआ है और एम का मान छः दिया हुआ है और ए का मान फाइंड आउट करना है, तो छः से ए फोर बार में जाएगा, तो ए इक्वल टू हमारा आ गया four metre per second square, मेरा सटीक आंसर। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी है चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, सटीक आंसर है। तो चलते हैं फोर नंबर क्वेश्चंस की ओर। वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। एक कार स्थिर अवस्था से चलना प्रारंभ कर 6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के नियत त्वरण से चलती है तो दूसरे सेकेंड में चली गई दूरी होगी। यानी देखिए एक कार स्थिर अवस्था से चलना प्रारंभ कर 6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के नियत त्वरण से चलती है, यानी स्थिर अवस्था से, तो हमारा यहाँ पे सिंपल सी बात है, स्थिर अवस्था से चलती है तो हमारे यू का मान जीरो आ गया, यू का मान जीरो आ गया। उसके बाद से हम लोग यहाँ पे देखेंगे यू का मान मेरा जीरो आ गया। उसके बाद से अब उत्पन्न करने के लिए आवश्यक दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर त्वरण उत्पन्न करने के लिए आवश्यक बल क्या होगा, यानी हमारा देखिए, ओहो ये नहीं, ये क्वेश्चन सॉल्व करते। एक कार स्थिर अवस्था से चलना प्रारंभ कर छः मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के नियत त्वरण से चलती है तो दूसरे सेकेंड में चली गई दूरी क्या होगी, थ्री मीटर या नाइन मीटर या बारह मीटर या पंद्रह मीटर। तो देखिए हम लोग सॉल्व करने के लिए और आते हैं, तो यहाँ पे सॉल्व करने के लिए यहाँ पे हमारा दिया हुआ है गिवन में सबसे पहले आएंगे, चार नंबर का सॉल्यूशन है। गिवन में u equal to zero metre per second, उसके बाद से क्या दिया, एक कार स्थिर अवस्था चलना प्रारंभ करती है, उसके बाद से कर छः मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के नियत त्वरित होती है, यानी छः metre per second square equal to छः मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। उसके बाद से कितना देर में, यानी दूसरे सेकेंड में, यानी टी टाइम का दिया है दो सेकेंड में ज्ञात करना है, तो दो सेकेंड टाइम दिया है, तो हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे। फॉर्मूला देखिए, फॉर्मूला लगाएंगे एस बराबर U T plus half A T का स्क्वायर, हाफ ए टी का स्क्वायर। तो देखिए एस का मान हम लोग को दूरी ज्ञात करना है इसलिए लगाए, और यू का मान शून्य दिया है, और तो, तो टी का मान हमारा कुछ नहीं होगा यहाँ पे। उसके बाद से वन बाई टू और ए का मान सिक्स दिया है, उसके बाद से टी स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर तो दो इंटू टू, तो देखिए टू से ये टू कट जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। उसके बाद से छः में दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह आएगा, यानी हमारा बारह मीटर इज करेक्ट आंसर. ओहो ये नहीं दिखाई दे रहा, बारह मीटर इज करेक्ट आंसर. कोई दिक्कत? देखिए यहाँ पे यू का मान दिया है, एक का मान दिया है, टी का मान दिया है, हम लोगों को ज्ञात क्या करना है, एस ज्ञात करना है, दूरी बारह मीटर जो मेरा आंसर आया। तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है बारह मीटर, हाँ ऑप्शन नंबर सी ये मेरा सटीक हो जाएगा। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह पाँच नंबर, देखिए बारह न्यूटन का बल चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करता है, तो दस मीटर सेकेंड स्क्वायर दस मीटर सेकेंड स्क्वायर त्वरण उत्पन्न करने के लिए आवश्यक बल होगा। आप लोग कमेंट करके इसका आंसर बताइए, सॉल्व करके। काफ़ी इजी क्वेश्चन है लेकिन महत्वपूर्ण है। बारह न्यूटन का बल चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करता है, तो दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर त्वरण उत्पन्न करने के लिए आवश्यक बल। तो चलिए हम इसका सॉल्व करते हैं, यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे इतना समय। देखिए पाँच नंबर का सॉल्यूशन यहाँ पे दिया है, गिवन में क्या दिया है, देखिए एफ बराबर दिया है बारह न्यूटन, उसके बाद से ए हमारा है four metre per second square. तो यहाँ से हम लोग एम का मान फाइंड आउट करेंगे तो एम बराबर होगा एफ बाई ए, तो मेरा हो जाएगा बारह बट्टा चार, तो ये मेरा तीन बार में जाएगा तो तीन हो जाएगा तीन के जी। तो उसके बाद से हमको ज्ञात क्या करना है, ए टू का मान यानी दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर त्वरण उत्पन्न करने के लिए आवश्यक बल, तो एफ ज्ञात करना है। तो एफ बराबर हम लोग एम लेंगे थ्री के जी, तो थ्री का थ्री, उसके बाद से कितना त्वरण उत्पन्न करना है दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे हम लोग लेंगे ए का मान दस, तो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे three into ten equal to तीस, उसके बाद से न्यूटन। तो यहाँ पे देखिए तीस न्यूटन, इस ये आप लोगों को थोड़ा कम समझ में आया होगा, तीस न्यूटन ये मेरा सटीक आंसर है। तो देखिए बल दिया है, फिर त्वरण ए का मान दिया है, तो पूछ रहा है इतना त्वरण उत्पन्न करने के लिए कितना बल होगा। तो हम सबसे पहले इसका द्रव्यमान ज्ञात करेंगे तभी तो हम इसमें फाइंड आउट करेंगे जी कितना बल लगेगा। तो इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त हुआ और डेली दो बजे लाइव क्यूज, उसके बाद से मॉर्निंग में तो कोई व्यवस्था नहीं है, और मॉर्निंग में आप लोगों को डेली एक वीडियो देखने को मिलेगा जो कि चैप्टर वाइज भौतिकी के न्यूमेरिकल्स के होगा। तो चलिए इसी के साथ हम लोग वीडियो को समाप्त करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्यूज के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को अपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर हो जाइए, शेयर कर दीजिए, और आप लोग मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए बंद करते हैं।